सिंगरौली पुलिस अजिक्षक दीपक शुकला के निर्देशा नुसार बेडन थाना कोतवाली टियाई मनिस्थ पार्टी के नेतरत में गोबा के नानियागर में हुई टकेती में फरार चल रहे आरूपी को गिरफ्तार करने में कोतवाली पुलिस टीम को बड़ी सफलता मिली है पुलिस सदिक्षक ने फरार आरूपी को गिरफ्तार करने के लिए 7000 के नाम भी गोशित कर रखा था बताय जार आएके कुझ विहारी बुतरिया ने 19 मई 2007 को कोतवाली थाना में अफायाद दर्च कर आई थी और 9 ग्याद व् घर में गुसकर उसके और उसके बाईक के घर से 52,000 रुपे नगदी एवं लाकों के सोने चांदी के जेवर डख्यती डाल कर ले गए जिसमें थाना बेडन कोतवाली पुलिस ने आरूपियों के खिलाप मामला दर्च कर नाम जग नो आरूपियों को कुछ गिरफ्तार कर कर में मौके पर गिरफ्तार कर लिया था जिसमें से कोतवाली बेडन दौरा 12 वर्स वाज 4 अप्रल 2019 को राजकुमार को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है वहीं एक अन्यारोपी रामुजन निवासी कोगवार 36 गड़ जो की घटना दिनांस से फरार होकर उतर प्रदेश में कह नहीं रहने लगा था जिसे सौन वद्र के जंगल से गिरफ्तार कर लिया गया है आगामी लोकसवा चुनाव के मंदे नजर कोतवाली प्रवारी मनीश त्रिपाड़ी द्वारा 10 मार्स 2019 से अब तक गुंड़ा बदमाज चोर गिरो समयत अन्य कई मामलों में फरार स्थाई 28 सारोपी वारंडियों को गिरफ्तार किया गया है वक्तकारवाई में ASI बालेंद्र शेकर मिष्रा, प्रदान आरक्षक डियन सिंग, संतोस सिंग चंदेल, अर्विंद चोवे, पिंटू राय, आरक्षक संजय परिहार, महेश पटल, प्रिविन सिंग, महिला आरक्षक दलायावदव के आहम भून का रही है